फ्रेंड्स, आलू मटर की सिंपल तरीके की सब्ज़ी आपने बहुत बार खाई होगी। आज मैं आपको बिल्कुल अलग और अनोखे तरीके से बता रही हूँ कि आलू मटर की सब्ज़ी किस तरीके से आप बनाओ जो बहुत ही ज़्यादा लजीज हो और आप इसको उंगलियाँ चाट चाट के खाओगे। दोस्तों, अभी जो है ठंड का टाइम है, यानी कि सर्दियों का सीज़न है। अभी नए वाले आलू भी मिलते हैं और इसके साथ ही स्प्रिंग अनियन यानी कि हरे वाला प्याज भी मिलता है। तो इन दोनों के साथ ही मिक्स करके आज मैं आपके सामने बताने वाली हूँ बहुत ही टेस्टी आलू और मटर की सब्ज़ी। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ किरण और मेरे चैनल पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो ज़्यादा बातें न करते हुए चलिए शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है नए वाले आलू। आप देख सकते हैं इसमें अभी जस्ट मिट्टी लगा हुआ है और ये जस्ट अभी नया के नया ही, ताज़ा के ताज़ा ही आया है। मैंने इसको जस्ट खरीदा है और इसका कलर भी थोड़ा सा लाल लाल सा होता है और इसकी सब्ज़ी जो है बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। इसके पहले मैंने नए वाले आलू का जो है आलू पराठा बनाया है मेरे चैनल पे, आप देख सकते हैं। तो सबसे पहले स्टेप में इन सभी आलू को अच्छे से धो करके और इसको यहाँ पे इसको बॉयल करना है। तो यहाँ पे मैं दो सीटी लगाकर इसको बहुत ही अच्छे से बॉयल करूँगी। तो मैंने कुकर को गैस पे डाल दिया हुआ है बॉयल होने के लिए। जब तक हमारा आलू बॉयल होगा तब तक हम आगे का प्रिपरेशन करते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैंने स्प्रिंग अनियन लिया हुआ है, यानी कि हरे वाला प्याज, सग्गा प्याज भी इसको बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बंठल लिया हुआ है, बंडल बोल सकते हैं उसको। और उसके बाद जो ये जो मैंने इसके पत्ते वाले पार्ट को ऑलरेडी काट करके लिया हुआ है और ये जो अंदर जड़ वाला पार्ट होता है इसको पूरा नहीं लेना है मैंने, बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा। और इसमें से मैं लगभग दो तीन डंठल इस तरह से काट करके इसको भी ले लूँगी। तो आपकी क्वांटिटी कम और ज़्यादा आप रख सकते हैं, स्प्रिंग अनियन ज़्यादा और कम डालने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और स्वाद और भी ज़्यादा बढ़िया हो जाता है। मैंने सारे हरे वाले पत्ते और दो तीन डंठल काट करके ऐड किया है। अब जो अगली इंग्रेडिएंट्स जो हम ऐड करेंगे उसकी वजह से हमारा सब्ज़ी स्वादिष्ट होगा, वो हमारा है अदरक। और उसके बाद यहाँ पे मैंने लिया है बहुत सारे लहसुन। आप देख सकते हैं लहसुन से और भी ज़्यादा स्वाद बढ़ के आता है। तो डेढ़ से दो इंच हमने अदरक लिया है और पंद्रह से बीस यहाँ पे मैंने लहसुन की कली ली है, क्योंकि इन सभी मसालों को हमें ग्राइंड करना है। इसके साथ मैं और डाल रही हूँ जीरा। तो यहाँ पे लगभग एक चम्मच के आसपास मैं साबुत जीरा ले रही हूँ और लगभग आधा चम्मच यहाँ पे काली वाली मिर्च ले रही हूँ साबुत। इसको हमें पानी ऐड करके और काफ़ी अच्छे से हमें इसको ग्राइंड करना है, बढ़िया सा पेस्ट बनाना है। यही एक मसाला है दोस्तों। आपको याद होगा कि जब पुराने ज़माने में हमारे दादी नानी हम जब गाँव में जाते हैं तो हमेशा सिलबट्टे की मसाले जो होती है वो यूज़ करते हैं, उससे हमारी सब्ज़ी में और भी ज़्यादा स्वाद होता है। अगर आपके पास सिलबट्टे है तो उससे भी पीसिए, पीसे हुए मसाले का अलग ही स्वाद होता है। तो इसको मैंने ग्राइंड कर लिया और बढ़िया से। अब चलते अगले स्टेप में। यहाँ पे मैंने लिया है कढ़ाई और उसके बाद यहाँ पे मैं सबसे पहले यूज़ करूँगी सरसों का तेल। सरसों का तेल दोस्तों कोई भी सब्ज़ी में डालने से उसका स्वाद दोगुना तीन गुना बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मैंने चार से पाँच तेल लिया सरसों का और इसका ये है पंचफोरन। पंचफोरन की ऑलरेडी मैंने मेरे चैनल पे बताई हुई कि कैसे पंचफोरन बनाया जाता है और यहाँ पे मैंने आधा चम्मच पचफोरन लिया हुआ है। तो अगर आपको देखना है पचफोरन कैसे बनता है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप जरूर चेकआउट करें। और साथ के साथ ही मैंने दो ला, साबुत लाल मिर्च और दो तेज पत्ता डाला है और जैसे ये अच्छे से पक जाएगा इसमें हमने डालना है कटे हुए हमारे हरे वाले प्याज। तो सभी हरे वाले प्याज को मैंने इसके अंदर डाल दिया हुआ है।
और डाल करके इसको हमें अच्छे से यहाँ पे हल्का से कुछ ही देर में इसका कलर जो है बहुत ही अच्छे से चेंज हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से भून ले, ब्राउन होने तक, कुछ देर तक कलर चेंज होने तक। तो जैसे इसका हमारा कलर बहुत ही बढ़िया से चेंज हो जाएगा, हमने जो मसाले पीसे हैं वो सारे मसाले इसमें डाल देते हैं। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ग्राइंडर जार हमेशा यूज़ करते हैं। कोशिश करें अगर आपके पास सिलबट्टे हैं उस पर ट्राई करने का, उसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है। तो मसाले डाल के यहाँ पे मैंने एक से दो मिनट तक और भून लेना है और उसके बाद यहाँ पे हमें डालना है हमारे जो नेक्स्ट मसाले हैं वो डाल देते हैं, जैसे कि हल्दी पाउडर आधा चम्मच और फिर उसका तीखापन के लिए मैं यहाँ पे डाल रही हूँ लाल मिर्ची पाउडर और लगभग एक चम्मच, तीखा कम ज़्यादा रख सकते हैं अपने हिसाब से। और फिर उसके बाद मैं डालूँगी यहाँ पे धनिया पाउडर लगभग एक से डेढ़ चम्मच और इसको डाल करके बहुत ही अच्छे से हम पीस लेंगे, क्योंकि ब्लैक पेपर और जीरा का मैंने पेस्ट बना लिया था तो और उसको पाउडर डालने की ज़रूरत नहीं है। और इसको डाल करके लास्ट में हमने डालना है नमक स्वाद के हिसाब से, तो स्वाद के हिसाब से नमक रख देती हूँ और फिर इसको चला लेते हैं। एक से दो मिनट तक काफ़ी अच्छे से हमें यहाँ पे मसाले को भूनना है। मसाले जब तक इसके ऊपर ऊपर तक तेल नहीं आपको दिखेगा तब तक आपको भूनना है। फिर यहाँ पे मैंने आधा कप जो है ताज़े वाला मटर होता है ना वो ऐड किया है। इसका भी बहुत ही बढ़िया सा स्वाद होता है। इसी टाइम पे मसाले भूनने के टाइम पे मटर डाल दे ताकि बहुत ही अच्छे से वो भुन जाए और बहुत ही जल्दी वो पक जाएगा। तो सारे मसाले भूनने के बाद यहाँ पे मैंने डालना है हमारे उबले हुए आलू को। मैंने बहुत ही अच्छे से साइज़ में काट लिया है। एक आलू को लगभग चार पीसेज में काटे हैं, छोटे छोटे आलू जो थे उसको दो दो पीसेज में काटे हैं। तो उसको डाल के एक से दो मिनट तक मैंने और भून लिया था और उसके बाद यहाँ पे मैंने डाला है पानी। तो यहाँ पे लगभग मैं दो ग्लास पानी डाल रही हूँ अपने ग्रेवी के हिसाब से। आप यहाँ पे दोस्तों यकीन मानिए सूखा भी ड्राई जो अभी मैंने पानी डालने के पहले तक स्टेप था ना वहाँ तक भी आप रख सकते हैं। और फिर उसके बाद लास्ट में हमने डालना है गरम मसाला पाउडर आधा चम्मच और इसको डाल करके बहुत ही अच्छे से इसको मिक्स कर लेते हैं। और फिर आपको इसको ढक के पकने देना है लगभग चार से पाँच मिनट तक। ऑलरेडी आलू पका हुआ है, मटर को थोड़ा सा आपको पकाना पड़ेगा। तो अगर आपको लगे कि मटर कच्चा है तो दोबारा से ढक करके दो से तीन मिनट तक उसको पका सकते हैं। और अगर लगे कि मटर बहुत ही अच्छे से पक चुका है तो फिर आलू आलू और मसाले सभी तो पक ही गए। तो सब्जी हमारा फटाफट से बन करके रेडी हो गया है लजीज। यकीन मानिए दोस्तों इसको ट्राई कीजिएगा ज़रूर अपने घर पे। तो गर्मा गर्म से हम इसको सर्व कर लेते हैं एक बड़े से बॉल में और फिर इसको थोड़ा सा हम गार्निश करेंगे स्प्रिंग अनियन के साथ। स्प्रिंग अनियन के साथ डालने से क्या होगा, और भी लुक अट्रैक्टिव और खूबसूरत दिखेगा। तो बहुत ही सिंपल है आज की ये रेसिपी, नए वाले आलू, मटर और स्प्रिंग अनियन के की ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सर्दियों का सीज़न में ये सारी सब्जियाँ हमें दोस्तों बहुत ही ईजिली मिल जाती है और इस सब्जी का जो स्वाद है डबल ट्रिपल गुना अच्छा लगता है बाद बाकी सारे टाइम से। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा ये स्प्रिंग अनियन, आलू और मटर की सब्जी और बताइएगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कि कैसी बनी है आपकी रेसिपी। और मुझे आप फेसबुक पेज पे अगर देखते हैं तो फेसबुक पेज को मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मुझे आपको जो है वीडियो आपको मिलता रहेगा। और कोई भी वीडियो और कोई भी रेसिपी अगर आप बनाते हैं तो मुझे ज़रूर फ़ोटो खींच के ज़रूर भेजिएगा, या फिर इंस्टाग्राम पे या फिर फेसबुक पेज पे। तो आप सबसे फिर से मिलती हूँ एक नए वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care, bye bye, thanks for watching.